हाय एवरीवन, हम सभी अपने घर में हरी मिर्च, धनिया और पुदीना लेकर के आते हैं, पर वो दो दिन बाद ही धनिया की पत्तियाँ गलने लगती हैं, हरी मिर्च मुरझाने लगती है, सड़ने लगती है और यही हाल पुदीने का भी होता है। पर हमें ये सारी चीज़ों को हम कैसे लंबे टाइम तक store करें और जिससे कि आराम से हमारे ये दो हफ्ते तक चल जाए, उसके लिए मैं आपको बहुत ही सिंपल सी ट्रिक बनाती हूँ जो कि हम सभी के लिए बहुत यूजफुल है इसको लंबे टाइम तक store करने के लिए। तो बताते हैं कि हम क्या करेंगे। इसके लिए जो ये मिर्च हैं हम इसको अच्छे से धुल लेंगे, गीला नहीं रखेंगे। अगर गीला है तो पोंछ लीजिए, नहीं तो आप इसको एक दो घंटे पहले धुल लीजिए तो वो आराम से सूख जाते हैं। फिर इनके जो नीचे का जितना भी ये जो डंठल होता है, डंठल को तोड़ करके आप हरी मिर्च को इस तरह के जो प्लास्टिक के कंटेनर आते हैं डिब्बे के, यूज एंड थ्रो वाले जो होते हैं, जिनमें कि होल भी ऊपर से होता है, तो जो हवा बनती है अंदर, जो एक मॉइस्चर बनता है वो आराम से बाहर को निकलता जाता है और जो इसके अंदर जो चीज़ होती है वो नहीं सड़ती है। तो इस तरह से हम मिर्च के सारे जो है डंठल तोड़ करके इस तरह से हम इस तरह के एक कंटेनर में रख लेंगे और इसको आप फ्रिज में रख लीजिए तो ये दो हफ्ते तक आराम से आपका चल जाएगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसी तरह से ये जो पुदीना है, पुदीने की पत्तियों को मैंने पुदीना लिया था जिसको कि गिलास में पानी डाल करके रख दिया था जिससे कि ये फ्रेश रहे। पर ऐसे हम एक दिन तो रख लेते हैं, पर अगर हम इसको लंबा रखना चाहें तो हम इस तरह से भी इसको नहीं रख सकते हैं। तो इसका भी एक तरीका है जो कि आप इसको भी आराम से दो हफ्ते तक रख लीजिए और पुदीने का आराम से आप चटनी बनाइए, कुछ भी बनाइए, इस तरह से हम इसका यूज करते रहेंगे। इसके भी हम अच्छी अच्छी पत्तियाँ जितनी भी होंगी पुदीने की उन सबको हम निकाल लेंगे। ये देखिए, इसमें से जितनी भी गली या ख़राब पत्तियाँ हैं उन्हें आप मत रखिए, नहीं तो वो दूसरी पत्तियों को भी ख़राब कर देते हैं। तो मैंने पुदीने की अच्छी अच्छी सारी पत्तियों को हम निकाल लेंगे और आराम से आप इसको यूज करते रहिए। ये आपके लंबे टाइम तक store आप कर लेंगे और नहीं ख़राब होंगी। ये देखिए, मैंने पत्तियाँ हम इस तरह से पत्तियों को निकाल लेंगे और इसी तरह के एक दूसरे डिब्बे में, कंटेनर में इन पुदीने की पत्ती को भी हम रख लेंगे। जितनी भी ख़राब पत्ती थी, गली पत्ती थी, उन सबको हम अलग कर लेंगे, नहीं तो वो दूसरी पत्ती को भी अपने साथ ही ख़राब कर देती है और जल्दी ही सड़ा देती है, जो कि उसकी life को कम कर देती है। इस तरह से इसको भी हम रख लेंगे तो हमारा पुदीना भी सेफ हो गया दो हफ्तों के लिए। अब रह गया धनिया। धनिया को भी हमने पानी में डाल दिया था जिससे कि वो फ्रेश रहे। तो जो ये जड़ वाला, कभी-कभी ये रूट वाली इस तरह से धनिया भी आती है ना, तो रूट वाले पार्ट को हम कट करके इस तरह से निकाल देंगे।
रूट को। और पुदीने, धनिया को जो है, सॉरी, धनिए को अच्छे से हम खोल करके देख लेंगे। कभी-कभी धनिया में क्या होता है ना, कुछ कचड़ा ना हो, कचड़ा तो रहता ही है, छोटे-छोटे कीड़े वीड़े का भी डर लगता है, तो इस तरह हम इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे। और इनको हाँ, सिर्फ हमें मिर्च को धुल करके रखना है, पुदीने और धनिया को हमें पानी से वॉश नहीं करना है, नहीं तो ये पत्तियाँ बहुत जल्दी गल जाती हैं। आप इनको यूज करते टाइम ही डिब्बे में से निकालिए और वॉश करिए और यूज कर लीजिए। इस तरह से इसमें से भी हम अच्छी अच्छी पत्तियों को रख लेंगे, जो बेकार पत्तियां होंगी उनको हम हटा देंगे। खोल खोल करके हमने धनिया को अच्छे से चेक कर लिया है कि इसमें कोई कीड़ा या कुछ वैसा तो नहीं है जो कि हम न रख पाएँ। अच्छे से हम इसको साफ़ कर लेंगे। धनिया को साफ़ करके पत्तों को हम ख़राब पत्ते इसके भी हटा देंगे, नहीं तो वो भी धनिया को ख़राब कर देते हैं। इस तरह से हमने धनिया को भी साफ़ करके इसी तरह के सेम कंटेनर में हम रख लेंगे। और इसको आप इन कंटेनर को फ्रिज में रखिए और आराम से आप दो हफ्ते तक चलाएंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए और नीचे एक Like का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए और Comment में ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसा लगा, यूजफुल है या नहीं। आप एक बार रख करके देखिए आराम से, पंद्रह दिन के लिए आप बेफिक्र हो जाइए, आपकी कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होने वाली है। ये देखिए, इस तरह से मैंने कंटेनर में इकट्ठा कर लिया और इसको अब हम फ्रिज में रख देंगे। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, चैनल को Subscribe कर लीजिए। Thank you.